हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ RAMENDRA SINGH CHAUHAN। भारत की आध्यात्मिक ताकत को दुनिया कम कर ना आंके। जी हां, इस आशय का अप्रत्यक्ष प्रत्यक्ष संदेश भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लाल किले में आयोजित गुरु तेग बहादुर के 400वें प्रकाश उत्सव पर अपने संबोधन के दौरान दिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि प्रेम सौहार्द भारत की संस्कृति परंपराओं का हिस्सा है। भारत न किसी से डरता है न किसी को डराता है। गुरुओं का यह उपदेश या संदेश भारत की रग रग में व्याप्त है। बात चाहे ज्ञान की हो या उपदेश की हो या प्रेम सौहार्द की हो, भारत की अपनी संस्कृति है, अपनी परंपरा है। भारत विश्व कल्याण की कामना करता है। स्वस्थ भारत, स्वस्थ दुनिया और शांति दुनिया, दुनिया में शांति हो, यह कामना भारत करता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि देश की रक्षा, देश की सुरक्षा के प्रति भी भारत चट्टान की तरह अडिग खड़ा है। भारत योग एवं चिकित्सा को दुनिया के कोने-कोने में पहुंचाने के लिए कृत संकल्पित है। भारत की कामना है कि दुनिया में शांति रहे, दुनिया का कल्याण हो, दुनिया का विकास हो, यह भारत की कामना है। और भारत इन कामनाओं के साथ, इन परंपराओं के साथ निरंतर आगे बढ़ रहा है। गुरुओं के, सिख गुरुओं के उपदेश ज्ञान का भी उन्होंने उदाहरण दिया। उन्होंने कहा कि विश्व कल्याण ही श्रेष्ठ है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर सिखों को खुद से जोड़ने की और सिखों से खुद को जोड़ने की एक सार्थक कोशिश की, एक सार्थक पहल की। उन्होंने अमृत महोत्सव का भी उल्लेख किया। आइए सुनते हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा।
प्रेम और सौहार्द हमारे संस्कारों का हिस्सा है। साथियों, हमारे गुरु की वाणी है, भय काहू को देत नहीं, भय काहू को देत नहीं, नहीं भय मानत आन। कह नानक सुनी रे मना, ज्ञानी ताही बखानी। अर्थात ज्ञानी वही है जो न किसी को डराए और न किसी से डरे। भारत ने कभी किसी देश या समाज के लिए खतरा नहीं पैदा किया। आज भी हम पूरे विश्व के कल्याण के लिए सोचते हैं, एक ही कामना करते हैं। हम आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं तो उसमें पूरे विश्व की प्रगति लक्ष्य का सामने रख करके हम करते हैं। भारत विश्व में योग का प्रसार करता है तो पूरे विश्व के स्वास्थ्य और शांति की कामना से करता है। कल ही मैं गुजरात से लौटा हूं। वहां विश्व स्वास्थ्य संगठन के पारंपरिक चिकित्सा के ग्लोबल सेंटर का उद्घाटन हुआ है। अब भारत विश्व के कोने-कोने तक पारंपरिक चिकित्सा का लाभ पहुंचाएगा, लोगों के स्वास्थ्य को सुधारने में अहम भूमिका निभाएगा। साथियों, आज का भारत वैश्विक द्वंद्वों के बीच भी पूरी स्थिरता के साथ शांति के लिए प्रयास करता है, काम करता है। और भारत अपनी देश की रक्षा सुरक्षा के लिए भी आज उतनी ही दृढ़ता से अटल है। हमारे सामने गुरुओं की दी गई हुई महान सिख परंपरा है। पुरानी सोच, पुरानी रूढ़ियों को किनारे हटाकर गुरुओं ने नए विचार सामने रखे। उनके शिष्यों ने उन्हें अपनाया, उन्हें सीखा। नई सोच का ये सामाजिक अभियान एक वैचारिक इनोवेशन था। इसलिए नई सोच, सतत परिश्रम और शत प्रतिशत समर्पण, ये आज भी हमारे सिख समाज की पहचान है। आजादी के अमृत महोत्सव में आज देश का भी यही संकल्प है। हमें अपनी पहचान पर गर्व करना है। हमें लोकल पर गर्व करना है, आत्मनिर्भर भारत का निर्माण करना है। हमें एक ऐसा भारत बनाना है जिसका सामर्थ्य दुनिया देखे, जो दुनिया को नई ऊंचाई पर ले जाए। देश का विकास, देश की तेज प्रगति, ये हम सबका कर्तव्य है। इसके लिए सबके प्रयास की जरूरत है। मुझे पूरा भरोसा है कि गुरुओं के आशीर्वाद से भारत अपने गौरव के शिखर तक पहुंचेगा। जब हम आजादी के सौ साल मनाएंगे तो एक नया भारत हमारे सामने होगा। गुरु तेग बहादुर जी कहते थे, साधो साधो गोविंद के गुण गाओ, मानस जन्म अमोल कपायो, व्यर्था काहे गवाऊं। इसी भावना के साथ हमें अपने जीवन का प्रत्येक क्षण देश के लिए लगाना है, देश के लिए समर्पित कर देना है। हम सभी मिलकर देश को विकास की नई ऊंचाई पर ले जाएंगे। इसी विश्वास के साथ आप सभी को एक बार फिर हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आपने सुना, उनका संदेश विश्व के लिए, दुनिया के लिए, भारत के लिए क्या था यह आपने सुना। बात चाहे देश की रक्षा सुरक्षा की हो या योग चिकित्सा की हो या ज्ञान की हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत ही सटीक और सार्थक बिंदुओं पर सिख समुदाय के बीच देश से यह बात की। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें अवश्य बताएं, वीडियो को शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाले नोटिफिकेशन, आने वाले वीडियो आपको मिल सकें। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आप लाइक करते हैं तो हमारा मोटिवेशन होता है, हमारा प्रोत्साहन होता है। आपने वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.